मुझे बहुत सारे कंट्रीज़ के साथ ट्रेड करनी है बट मुझे डॉलर यूज़ नहीं करना है। मैं किसी तरीके का ऐसा एक कॉरस्पॉन्डेंस के थ्रू यानी एक ऐसा अकाउंट खुलवाना चाहती हूँ जिसके थ्रू आसानी से ट्रेड भी हो जाए और कहीं ना कहीं मुझे ज़्यादा इशू भी ना हो। क्या है ये कॉन्सेप्ट? एक कॉरस्पॉन्डेंस बैंकिंग अगर आपने सुना हो जिसमें अलग अलग तरीके के अकाउंट्स खोले जाते हैं, आप मेरे पीछे Nostro Vostro Accounts देख सकते हैं। आज के सेशन में, आज न्यूज़पेपर में भी और आज की न्यूज़ में भी Nostro Vostro Accounts के बारे में न्यूज़ आई हुई थी, आज हम ये पढ़ेंगे। उसके अलावा और भी बहुत सारी न्यूज़ है जो आज हम पढ़ने वाले हैं। हेलो एवरीवन, मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ Adda247 Regulatory Bodies के इस यूट्यूब चैनल पर, जहाँ पर डेली शाम को छह बजे हम मिलते हैं और डेली के Current Affairs करते हैं। आज काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं हमारे सेशन में जो मैं आपको समझाने वाली हूँ। Nostro Vostro is the first, मतलब जो मैं हम जो है डिटेल में समझेंगे। आप जब न्यूज़पेपर भी पढ़ते हैं तब भी आपने Nostro Vostro बहुत बार देखा होगा, तो बहुत हेल्प करेगा आपकी पढ़ने में। So shall we start the session? शुरू करते हैं आज का सेशन। सेशन uh, शुरू करने से पहले एक बार uh, सभी लोग uh, जल्दी से आ जाइए। अगर आप चैनल पर नए हैं, मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ऑल्सो Adda247 का एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ से आपको डेली क्विजेज हो गया, Current Affairs हो गए, मैगजीन्स हो गए, ये सारी चीज़ें फ्री में मिल जाती हैं। ऑल्सो अगर uh, जितने भी हमारे सेशंस होते हैं, everything is available on the app basically, ठीक है, इन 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 शॉर्ट। चलिए शुरू करते हैं। आज काफ़ी सारी चीज़ें, आज ये सारी चीज़ें आज हम पढ़ने वाले हैं, काफ़ी न्यूज़ है और लास्ट में रैपिड फायर भी करेंगे। पहली न्यूज़ है मध्य प्रदेश गवर्नमेंट की। मध्य प्रदेश ने लीड किया है, यानी फर्स्ट आया है वो इम्प्लीमेंटेशन ऑफ सेंटर का Green Credit Programme. सेंटर का Green Credit Programme क्या है ये Green Credit Programme? अब मान लीजिए मैं आपको यहाँ पर ये बोलती हूँ, मैं आपको जब हमारा रैपिड फायर होता है तब मैं आपको ये बोलती हूँ कि <clears throat> जो दो स्टूडेंट्स सबसे पहले जवाब देंगे उनका मैं नाम यहाँ पर अनाउंस करने वाली हूँ। मैं हमेशा ऐसे बोलती हूँ। सो, यहाँ पर आप क्रेडिट प्रोग्राम भी कुछ ऐसा सा ही होता है जहाँ पर सरकार ये कहती है कि कोई इंडिविजुअल है, कोई कंपनी है, कोई भी ग्रुप है, अगर उसने क्लाइमेट को ठीक करने के लिए, क्लाइमेट को बेटर करने के लिए कोई भी स्टेप लिया है तो हम उनको एक तरीके से इंसेंटिवाइज करेंगे इन क्रेडिट प्रोग्राम्स के थ्रू। इसी को हम Green Credit Programme बोलते हैं, ठीक है। यानी मैं भी एक तरीके से आपको मोटिवेट कर रही हूँ, आपको जो है आपके नाम लेके जो टॉप, तो इससे क्या होगा, आप और ज़्यादा कॉम्पिटिटिव होते हो, ज़्यादा जल्दी से जल्दी टाइम मैनेज करके उससे मतलब जल्दी से जल्दी आंसर देने की कोशिश करते हो, ठीक है। Green Credit Programme भी जो है कुछ ऐसा सा ही होता है। रिसेंटली एनवायरमेंटल कंजर्वेशन के उसमें मध्य प्रदेश ने यहाँ पर फ्रंट रनर जो है मध्य प्रदेश रहा है Green Credit Programme जो हमारी इस भारत सरकार ने शुरू किया था उसमें, ठीक है। ये आपको याद रखना है, जिसमें बहुत सारे जो है यहाँ पर मध्य प्रदेश ने बहुत सारे जो है एनवायरमेंट को सेव करने के लिए बहुत सारे स्टेप्स लिए हैं। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो रिहेबिलिटेट करा है डिग्रेडेड फॉरेस्ट लैंड को, अगर कोई डी डिग्रेड हो चुकी है, ठीक है। उसके बाद तेलंगाना, छत्तीसगढ़, गुजरात, असम ने भी काफी सारे स्टेप्स लिए हैं, बट मध्य प्रदेश आपको याद रखना है।
अगर मैं ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम की बात करूं तो ये एक तरीके का मैकेनिज्म है जहां पर आप एनवायरमेंटली एक वॉलंटरली, एक तो ये वॉलंटरी है, ठीक है, कि मतलब ऐसा कोई कुछ लीगल नहीं होता है यहाँ पर अगर आप नहीं इसमें वो करते हो तो वॉलंटरी है चीज़ें। सो ये आपको याद रखना है कि यहाँ पर वॉलंटरी है अगर आपको पार्टिसिपेट करना है, बट डेफिनेटली गवर्नमेंट आपको कुछ इंसेंटिव देने वाली है, कुछ ग्रीन क्रेडिट्स देने वाली है यहाँ पर एक तरीके से, ताकि आपको और ज़्यादा पुश यहाँ पर जो है मिल सके, ठीक है। इतना ही आपको याद रखना है। मेजरली तो जैसे हमारे कार्बन सर्टिफिकेट्स भी होते थे ना, carbon trading, carbon certificates, carbon credit, ये सब भी होता था। तो उसमें क्या होता था कि अगर आपने कार्बन एमिशंस को कम किए तो आपको कुछ मिलता था। यहाँ पर सिर्फ कार्बन की बात नहीं हो रही है, यहाँ पर बात हो रही है ओवरऑल ग्रीन, यानी क्लाइमेट चेंज को रोकने के लिए आपने जो भी चीज़ें करी हैं, everything is included under this, ठीक है। सो ये आपको याद रखना है, ठीक है जी। तो जो भी पार्टिसिपेंट्स है जिनको एक बार रिसीव बेसिकली रिकग्नाइज किया जाएगा कि किसने क्या इनिशिएटिव लिया है, किसने क्या स्टेप लिया है, और जितने भी पार्टिसिपेंट्स पार्टिसिपेंट्स हैं उनको जो है ट्रेडेबल ग्रीन क्रेडिट सर्टिफिकेट्स मिलेंगे, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए, डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर और बेसिकली यहाँ पर जो है GCP जो है प्रायोरिटाइज करता है यूज़र फ्रेंडली डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर, इसमें verification, issuance of green credits, ये सारी चीज़ें जो हैं इस तरीके से होती हैं, ठीक है। कोई भी इंडिविजुअल हो, कोई भी कंपनी हो, कोई भी स्मॉल प्रोजेक्ट्स हो, सब लोग जो है यहाँ पर ये इस तरीके से <clears throat> काम कर सकते हैं, they can get this. Next है Nostro एंड Vostro अकाउंट। एक ही चीज़ है एक्चुअली, ये देख देखने का नज़रिया है अलग अलग। एक तरफ से देखते हैं Nostro लगता है, एक तरफ से देखते हैं Vostro लगता है। रिसेंटली क्या हुआ है, ये न्यूज़ में क्यों है दोबारा से, बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहते हैं, स्पेशली रशिया के कॉन्टेक्स्ट में बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहते हैं, जब से हमने रशिया से अग्रीमेंट किया है कि जी डॉलर में हम क्यों व्यापार करें, हम डॉलर को क्यों ना बाईपास करें और रशिया का रूबल और इंडिया का रूपी क्यों ना हम इसको यूज़ करके जो है ट्रेड करें या फिर जो भी हमारे इकोनॉमिक रिलेशन है उनको बेटर करें। Recently, payment mechanism for traders importing pulses from Myanmar has been simplified by the government. यानी म्यांमार सरकार के साथ हमने ये एक नया इनिशिएटिव लिया है जहां पर पल्सेस जो है, पल्सेस का इंपोर्ट एक्सपोर्ट होता है इंडिया और म्यांमार के बीच में, वहां पर हम Nostro Vostro अकाउंट यूज करके पेमेंट्स करने वाले हैं, ठीक है। ये आपको याद रखना है। The importers have been asked to utilise the rupee kyat, यानी रुपी और कयात जो कि म्यांमार की करेंसी है वो आपको यूज करना है स्पेशल Vostro अकाउंट के लिए थ्रू पंजाब नेशनल बैंक। अब ये समझ लेते हैं कि इतना तो मुझे समझ आ गया कि ये म्यांमार गवर्नमेंट के साथ हमने किया है, बट ये होते क्या है ये हम समझ लेते हैं। सो, uh, मैंने आपको बोला कि यहाँ पर uh, जो है एक तो नॉर्मल सिस्टम होता है कि मान लीजिए यहाँ पर इंडिया है और यहाँ पर म्यांमार है, राइट, इंडिया है और म्यांमार है। अब इंडिया और म्यांमार के बीच में कुछ इंपोर्ट एक्सपोर्ट होता है, तो एक तो तरीका है कि मान लीजिए म्यांमार ने इंडिया को कुछ बेचा है, यानी म्यांमार ने एक्सपोर्ट किया है, तो इंडिया का क्या फ़र्ज़ बनता है कि म्यांमार को पेमेंट करे, ठीक है। तो एक तो ये होता है कि आप डॉलर में पेमेंट कर दो, आप डायरेक्टली जो है म्यांमार को म्यांमार के किसी बैंक अकाउंट में पैसा भेज दो, इस तरीके से एक तरीका होता है, ठीक है।
बट एक और तरीका होता है जिसको हम कॉरेस्पॉन्डेंस बैंकिंग कहते हैं। कॉरेस्पॉन्डेंस शायद आपने, अगर आप किसी कस्टमर केयर में कॉल करते हो तो भी आपके जो प्रतिनिधि होते हैं, कॉरेस्पॉन्डेंट्स होते हैं, उनको हम बोलते हैं कॉरेस्पॉन्डेंट। सो बेसिकली यहाँ पर क्या होता है कि इंडिया का जो भी मतलब इन इंडिया जो है म्यांमार में एक एक क्या करवाने वाली है, एक अकाउंट खुलवाने वाली है। किसी भी बैंक में यहाँ पर जो है अकाउंट खुलवाएगी और वो बैंक ना as a representative, as a प्रतिनिधि, एज अ कॉरेस्पॉन्डेंट एक्ट करेगा हमारी पेमेंट्स के लिए, ठीक है। अगर यहाँ पर समझ नहीं आया तो ये वाला एक देखिए, Nostro का मतलब ही होता है our money at your bank, यानी हमारा पैसा आपके बैंक में। अब आप एज अ रिप्रेजेंटेटिव एक्ट करोगे सारी पेमेंट्स के लिए, ठीक है। मतलब हम पैसे दे देंगे तो हमारा पैसा जब आपके अकाउंट में जाता है, ठीक है, तो यही यही लिखा हुआ है, हमारा पैसा जब आपके अकाउंट में, हमारा पैसा जब म्यांमार के अकाउंट में, यानी हमने यहाँ पर एक अकाउंट खुलवा लिया और यहाँ पर जब हमने पैसा भेजा तो हमारा पैसा जब उनके पास गया तो इसको मैं Nostro बोलूंगी, ठीक है। वेयर एज जरूरी, अब म्यांमार इसको अलग तरीके से देखता है, ये तो इंडिया का पर्सपेक्टिव मैंने बताया है, म्यांमार के पर्सपेक्टिव से ये Vostro है। Vostro यानी यहाँ पर आप देख सकते हैं your money at our bank, your money at our bank, यानी ये एक ही चीज है बट कौन से एंगल से हम देख रहे हैं तो डेफिनेशन चेंज हो जाती है। म्यांमार क्या बोलेगा इसको, this is Vostro, क्योंकि your money at our bank, ठीक है। सो, यहाँ पर इसी तरीके से ये बैंकिंग सिस्टम और ये जो है पेमेंट सिस्टम काम करता है। इस तरीके के अकाउंट जो है बहुत सारे कंट्रीज़ के साथ, स्पेशली रसिया रशिया के साथ भी स्पेशल Vostro Accounts हमने ओपन किए थे, अगेन टू फैसिलिटेट ट्रेडिंग, ताकि आसान बनाया जा सके, अपनी ही करेंसी में ट्रेड किया जा सके, आसान हो सके, ट्रैकिंग हो सके प्रॉपरली। ये सारे जो हैं इसका जो है यहाँ पर आपको याद रखना है। Nostro account held by our bank in foreign currency at another bank. So basically एक ही चीज़ लिखी हुई है। आप प्लीज़ ये जो पहली वाली लाइन है our money at your bank and your money at our bank, इसी को हम Nostro और Vostro बोलते हैं। बात एक ही है, बस इसको उल्टा करके देखा जाता है, इसीलिए इनका नाम भी सेम सेम सा ही है, सिमिलर सा ही है, बट थोड़ा सा अलग है। Nostro अकाउंट एक अकाउंट है held by a bank in another bank, ठीक है। स्पेशली अगर मैं अपना कोई अकाउंट खुलवा रही हूँ दूसरे देश के बैंक में, उसको Nostro बोलेंगे। It allows customer to deposit money in the bank's account in another bank. Of course खुलवा ही इसीलिए रहे हैं ताकि पैसा वहां पर भिजवा सके, क्योंकि ट्रेड हमने किया है, कुछ लिया दिया है, कुछ इंपोर्ट एक्सपोर्ट चल रहा है, इसी वजह से पेमेंट करनी है, इसीलिए खुलवाया है। It it is often used if a bank has no branches in a foreign country. एक बात ये भी ध्यान रखिएगा, अगर मान लीजिए मेरा यहाँ से एसबीआई से पैसा जाना, मतलब मेरा अकाउंट एसबीआई में है और मुझे अपने एसबीआई के अकाउंट से म्यांमार में कोई भी पैसा भेजना है, बट मान लीजिए एसबीआई की कोई ब्रांच ऑलरेडी म्यांमार में है, तब मुझे Nostro Vostro की ज़रूरत ही न, नहीं पड़ेगी। तब मैं डायरेक्टली अपनी ही ब्रांच में, एसबीआई की एक ब्रांच है जो कि म्यांमार में खुली हुई है, फिर मैं डायरेक्टली यहाँ पर पैसा ट्रांसफर कर दूंगी। बट ये ब्रांचेस आप खुद ही देखो ना कितने सारे देशों में होती है, कितने सारे बैंक्स की कितने सारे देशों में होती है, नहीं होती है। उसके लिए हमें ये स्पेशल अकाउंट्स खुलवाने पड़ते हैं। सो ये आपको याद रखना है कि अगर किसी फॉरेन देश में ये ब्रांचेस नहीं हैं तो हम ये अकाउंट्स खुलवाते हैं।
Nostro is a Latin word जिसका मतलब होता है आर्स, मतलब मेरा पैसा आपके अकाउंट में, आपके बैंक में। Vostro जो है यहाँ पर इसका उल्टा होता है और Vostro का मतलब है योर। ये दोनों ही लैटिन वर्ड्स हैं, ठीक है। सो, Nostro और Vostro जो है इनको फॉरेन डिनोमिनेशन में हम हेल्ड करते हैं, तो ये आपको याद रखना है। इंटरनेशनल बैंकिंग सर्विसेज में मदद करते हैं ये दोनों ही तरीके के जो अकाउंट्स होते हैं, इतना आपको याद रखना है। अगेन एक और डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन है ताकि आप समझ पाएँ इसको अच्छे से, मतलब वही है डायग्रामेटिकली यहाँ पर जो है बताया गया है कि Nostro अकाउंट, यहाँ पर बेसिकली Nostro अकाउंट का मतलब है कि मैंने जो है मैंने यहाँ पर अकाउंट खुलवाया है कहीं और पे दूसरे बैंक में, और Vostro का मतलब है यहाँ पर, ठीक है, मतलब आपका जो अकाउंट है हमारे पास। सो बेसिकली सेम ही बात है, अलग अलग डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन अलग है। चलिए नेक्स्ट न्यूज पर चलते हैं। Deposit crunch in Indian bank. Indian bank में Deposit Crunch जो है वो बताया गया है। ओके, <clears throat> Deposit Crunch यानी पैसों की कमी, Deposit जो है वो कम है। इसके रीजंस क्या है वो समझेंगे। सबसे पहले Indian bank are currently facing significant deposit cash crunch. Deposit cash crunch जो है वो हुआ है uh, हमारे देश के बैंक्स के साथ, ठीक है, ओवर टू डिकेड्स, पिछले कुछ सालों में, पिछले दो बीस सालों में रेशियो जो है वो एटी परसेंट का है। Bank are encountering challenges, so काफ़ी सारे जो है चैलेंजेस इससे वो जूझ रहे हैं। होता क्या है Deposit cash Crunch या डिपॉजिट Deposit Crunch, यही मतलब है जो होता है कि डिपॉजिट की कमी हो रही है, बैंक्स के पास जो डिपॉजिट होता है उसकी कमी हो रही है, ठीक है। इनएडिकेट फंड्स नहीं है लोगों को लेंड करने के लिए, कस्टमर्स को देने के लिए, क्योंकि डिपॉजिट्स की कमी हो गई है। इसके कारण समझना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब डिपॉजिट्स की कमी हो रही है, उससे बैंक को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स भी होती है। हो सकता है बैंक में जो काम कर रहे हैं उनका सैलरी कट हो सके, है ना, कोई और अलग अलग तरीके के सौ डिसरप्शंस आ जाएँगे बैंक की फंक्शनिंग में, ये सारी चीज़ें जो है यहाँ पर हो सकती हैं। खैर मैंने जैसे बोला, मैं शुरू से बोल रही हूँ, इसका रीज़न समझना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। रीज़न देखिए बहुत सारे हैं। सबसे पहला high return investment, shift towards high return investment, मतलब investors are increasingly opting for equity linked products, reducing the flow of deposits into the bank, ठीक है। यानी जहां पर मेरे को मान लीजिए मैं हूं, मेरे को बैंक में इन्वेस्ट मतलब बैंक में डिपॉजिट करना है, ठीक है, मेरे पास पैसे हैं, मेरे को मेरे पास दो ऑप्शन है, या तो मैं बैंक में डिपॉजिट कर दूं अपना पैसा या फिर कहीं पर इन्वेस्ट कर दूं। मुझे ये पता है कि मुझे इन्वेस्ट करके रिटर्न अच्छा मिलने वाला है तो मैं बैंक में डिपॉजिट नहीं करूंगी। सिमिलरली बहुत सारे ऐसे इन्वेस्टर्स हैं जहां जिनको अलग जगहों पर, दूसरी जगहों पे इन्वेस्ट करके हाई रिटर्न्स मिल रहे हैं, इसीलिए वो बैंक को चूज नहीं कर रहे हैं, बैंक को ऑप्ट नहीं कर रहे हैं। एक ये रीजन है जिसकी वजह से बैंक के पास कम लिक्विडिटी है या फिर कैश है या फिर डिपॉजिट है, ठीक है। Regulatory requirement, mandatory reserves like CRR, SLR tie up a portion of deposit, यानी इसका मतलब ये भी है कि आरबीआई कहता है बैंक्स को कि आपके पास अगर सौ रुपए हैं टोटल, तो आप उस सौ के सौ को आगे लेंड नहीं कर सकते हो, कर्ज, जो है उसमें उसको लोन में नहीं दे सकते हो। आरबीआई कहता है अगर तुम्हारे पास सौ रुपए हैं तो ऐसा है इसमें से साढ़े चार रुपए तो तुम हमें हमारे पास डिपॉजिट करोगे as CRR, cash reserve ratio, और इसमें से भी फिर इसके बाद जो बचा उसमें से भी आपको अट्ठारह रुपए यानी एटीन परसेंट, जितना भी बैंक के पास पैसा है उसका अट्ठारह परसेंट, एटीन परसेंट आपको अपने ही तिजोरी में अपने ही पास रखना है, जिसको आप आगे लेंड नहीं कर सकते हो। इसको बोलते हैं एसएलआर। तो यहाँ पर ये कहीं ना कहीं काफी बड़ा अमाउंट बैंक के पास, बैंक का ऐसा अमाउंट होता है जो बैंक आगे लेंड नहीं कर पाता है, ठीक है। नेक्स्ट है competition for deposits. Bank face intense competition deposits के लिए, जिसकी वजह से, जिसकी वजह से they are prompted to raise deposit rates to attract retail investors. So एक कंपटीशन भी एक जगह है, मतलब एक रीजन है। मर्जर, जैसे एचडीएफसी का एचडीएफसी बैंक के साथ अमालगमेशन जो हुआ था, मर्जर हुआ था, जिसकी वजह से जो ये ओवरऑल फिगर्स होते हैं, मतलब किसके पास कितना पैसा है, ये भी फ्लक्चुएट हो जाते हैं। और आजकल काफ़ी सारे मर्जर्स हो भी रहे हैं। मर्जर्स जनरली करे तब जाते हैं जब ऐसा लग रहा होता है कि कोई बैंक बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है, तो एक बैंक को दूसरे बैंक में मर्ज कर दिया जाता है। मर्जर्स और एक्विजिशंस होते रहते हैं, ठीक है। ओके, यस यस साक्षी, बिल्कुल आपने सही बोला। <clears throat> जनवरी, दिनेश कुमार, जनवरी से आपको देखना है, बिगर पिक्चर प्लस जनवरी से। चलिए आगे बात करते हैं mercenary spyware attack. स्पाईवेयर से क्वेश्चन एक ही तरीके के आते हैं, आपसे सिर्फ नाम पूछ लिया जाएगा। Mercenary spy, mercenary recently news में था, बता दीजिए क्या है। It's a spyware. Apple ने रिसेंटली इशू किया है एक urgent security alert iPhone users के लिए इंडिया में और 91 अदर कंट्रीज में। नोटिफिकेशन वार्न करता है कि जो, जहां पर ये स्पाईवेयर जो है अटैक कर सकता है आपके आईफोन को, तो यहाँ पर ये इशू किया गया है। बस आपको यही याद रखना है कि ये क्या है, ठीक है। बस एक नाम आपसे पूछा जा सकता है, उससे ज्यादा कुछ नहीं। आगे, the book India the road to renaissance, a vision and an agenda by Bhimeshwara Chaul. तो आपको सिर्फ ये याद रखना है किसने ये बुक जो है लॉन्च करी है। यहाँ पर जो है इसको administrative staff college of India Hyderabad में लॉन्च किया गया है। बस बुक का नाम और किन्होंने करी है ये याद रखना है। अमिताभ बच्चन को एक प्रेस्टीजियस लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड दिया गया है। सिर्फ इतना नाम याद रखेंगे और कुछ नहीं, सिर्फ नाम याद रखना है basically, nothing more than that, ठीक है। चलिए अब कुछ क्वेश्चंस क्विकली देख लेते हैं, उसके बाद हमारे पास अगर टाइम परमिट किया तो मिंट में एक आर्टिकल आया हुआ है जो रूपी के बारे में बात करता है, वो भी हम पढ़ेंगे। तो जल्दी से क्वेश्चंस कर लेते हैं। क्वेश्चंस के बाद आज मैं अखबार खोलने वाली हूँ और मिंट के आर्टिकल से हम डील करेंगे, ठीक है। Here is the first question and your time starts now. Please be quick so that we can have time.
अभिषेक, स्नेहा, ग्रेट, इसका सही जवाब है ए, यानी Madhya Pradesh. Next question, Nostro account का पर्पस बता दीजिए। To hold funds on the behalf of another account, to facilitate domestic transactions, to provide loan to customers, to manage personal savings, none of the above. Okay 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 Dhruv, वहां पर ना बिगर पिक्चर प्लस जो आपने लिया है वहां पर आपको मंथली मैगजीन्स मिलती हैं जिसमें आपको पूरे महीने का Current Affairs एक ही मैगजीन में करवाया जाता है। RBI circulars, government schemes, PIB, सब कुछ आपको एक ही मैगजीन में मिल जाता है, जीएबी, ठीक है, इसलिए डिफरेंट है। यहाँ पर तो डेली के न्यूज़, अखबार के कुछ आर्टिकल्स हम पढ़ रहे हैं, वहाँ पर पूरा मंथली कंपाइलेशन आपको मिल जाता है एक मैगजीन के फॉर्म में। I think I missed your Abhishek and Arsh, यहाँ पर आपने जवाब दिया है ए, इसका सही जवाब है, यानी यहाँ पर जो है to hold funds on the behalf of another bank. Next question, and your time starts now. Consider the following statement. Reserve Bank of India manage करता है, manages and services Government of India securities but not any state government security. Okay, treasury bills जिनको हम टी बिल्स भी बोलते हैं उनको भारत सरकार इशू करती है and there are no T bills issued by the state governments. State government नहीं करती है, यूनियन करती है, सेंटर करती है, ये बोल रहा है। T bills offer are issued at a discount from the par value. Which statement is correct? Please tell me. थोड़ा टेक्निकल लग रहा है, not an issue, कल मुझे याद दिलाइएगा, कल टी बिल्स के बारे में पढ़ लेंगे एक बार, ठीक है, ट्रेजरी बिल्स के बारे में पढ़ लेंगे, बहुत ईजी है। आपने जो है <clears throat> monetary policy committee के टूल्स पढ़े हुए हैं, रेपो रेट आपको पता है, आपको गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ पता है क्या होते हैं, ठीक है। सो टी बिल समझने में ज़्यादा परेशानी होगी नहीं आपको। And let me see, Mariam and Abhishek gave the right answer. यहाँ पर सही जवाब है सी, यानी यहाँ पर जो है टू एंड थ्री दोनों ही सही स्टेटमेंट्स हैं। ये क्यों है ये हम कल एक बार मैं डिटेल में पढ़ाने वाली हूँ, उससे पहले आपको टी बिल समझना पड़ेगा, ट्रेजरी बिल्स क्या होते हैं वो मैं आपको कल समझाऊंगी। प्लीज do remind मी, एक बार मुझे याद दिला दीजिएगा कल टेलीग्राम पे मैसेज डाल के। Next question, what role do regulatory requirements like CRR and SLR play in the deposit crunch? बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये क्वेश्चन, इस तरीके के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं, यानी सीआरआर और एसएलआर क्या क्या रोल क्या है इन Deposit Crunch. ये जो Deposit Crunch हुआ है, सीआरआर और एसएलआर ने कैसे कंट्रीब्यूट किया है इसको? They decrease the competition for depositors, deposits. They increase the flow of deposits into banks. They tie up a portion of deposits, limiting lendable funds. They encourage banks to offer high interest rate on loan. They reduce the need for the large deposits.
Easy question है, बहुत इजी क्वेश्चन है, डायरेक्ट वही लाइन लिखी हुई है जो हमारे एक्सप्लेनेशन में लिखी हुई थी, बट देखते हैं आप कितना स्मार्ट है और कितना जल्दी कैच करते हैं। थोड़ा सा जल्दी से, Sanjay and Abhishek, very good. C सही जवाब है इसका। यहाँ पर एग्जैक्टली वही लिखा हुआ है जो अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा था। यहाँ पर they tie up a portion of funds, यानी कुछ पैसा हमें रखना पड़ जाता है, हम सारे पैसे नहीं आगे दे सकते हैं, जिसकी वजह से हम कम लेंड कर पाते हैं, कम लोन में बैंक्स जो हैं वो दे पाते हैं। और I think यही एक आरबीआई और बैंक के बीच में जो एक डिबेट, जो एक, एक, एक आप बोल सकते हो कि थोड़ी सी you know एक टॉपिक पे जिस पे डिबेट होती है वो यही है। वो कहते हैं कि जी आप इन्हें इतना पैसा तो हमारा रखवा के रख लिया है, हम इसको आगे दे नहीं सकते, क्योंकि बैंक्स ऑफकोर्स सबसे जो बैंक्स जो uh, कमा रहे हैं वो लोन से ही कमा रहे हैं, so definitely they will say these things. Okay, next question. Which country is hosting the Clean Economy Investor Forum organized by IPEF? India, Singapore, Japan, Thailand, Australia. Hmm, no joke. Thank you, Abhishek. The right word. Arsh, very good. Mariam, great. India and Singapore. Singapore is the right answer. ठीक है, चलो अब यहाँ पर आप सभी को पता है ये मेरा टेलीग्राम है। टेलीग्राम से पहले मैं आप, आपको ये बता दूं साढ़े छः बजे यानी इसके जस्ट बाद मैं सेकंड सेशन लेकर आ रही हूँ, लेक्चर नंबर टू PIB का, तो इसको आप ज़रूर देखिएगा। साढ़े छः बजे से वो शुरू हो जाएगा, तो यहीं पर लाइव रहना, आपको कहीं जाना नहीं है। मैं आपको बता दूं अगर आप आरबीआई, आईएफएससीए, नाबार्ड, सेबी या फिर ईपीएफओ किसी भी चीज़ की तैयारी कर रहे हैं, हर चीज़ के जो हमारे कोर्सेज हैं वो शुरू हो चुके हैं, आप किसी भी चीज़ में एनरोल कर सकते हैं इस कोड को यूज़ करके। और अगर आप आरबीआई, आईएफएससीए, नाबार्ड और सेबी इनमें से किसी एक या दो एग्जाम, मतलब दो से ज़्यादा एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ऑलवेज गो विद महापैक्स। महापैक में क्या होता है कि आपको अफोर्डेबिलिटी मेक श्योर करी जाती है, मैक्सिमम डिस्काउंट आपको यहाँ पर मिलता है, ज़्यादा एग्जाम्स यहाँ पर कवर होते हैं। मेरा एक कोर्स है द बिगर पिक्चर प्लस, जहाँ पर मैं करंट मंथली मैगजीन्स देती हूँ, ठीक है, Current Affairs पूरा कराती हूँ, RBI circulars, government schemes, PIB सब वहाँ पर होता है, सबके प्रॉपर नोट्स होते हैं, तो वो भी आपको इसी में कॉम्प्लीमेंट्री मिल जाता है, ठीक है। और यूपीएससी, ईपीएफओ भी डेफिनेटली आपको you know this is the batch जो आप ले सकते हैं इस सेम कोड के साथ। इस कोड से आपको क्या फ़ायदे हैं? इस कोड से आपको ये फ़ायदे हैं, शायद मैक्सिमम डिस्काउंट और <clears throat> मैक्सिमम डिस्काउंट तो आपको यहाँ पर मिलता ही है, मेरा गाइडेंस भी यहाँ पर आपको मिलता है मेरे टेलीग्राम के ज़रिए, ठीक है। ये मेरा टेलीग्राम है जहाँ पर आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं अगर आपका स्ट्रैटेजी रिलेटेड कोई भी डाउट हो, you can contact me here, right. चलिए चलिए चलिए, जस्ट फोर मिनट्स लेफ्ट, मतलब तीन मिनट रहते हैं, उसके बाद हमारा PIB वाला सेशन शुरू हो जाएगा। एक काम करेंगे, जो न्यूज़पेपर वाला जो हमारा न्यूज़पेपर, हाँ न्यूज़पेपर में एक आर्टिकल था, आज वो छूट गया है, कोई बात नहीं, कल हम उसको कवर करते हैं। वैसे वो वाला जो डायमेंशन है वो मैंने ऑलरेडी कवर करवाया हुआ है, मिंट में भी रिपीटेड आर्टिकल्स आते हैं, तो रूपी का एक डायमेंशन समझाया हुआ है कि जो हमारा रूपी गिर रहा है वो कैसे बेसिकली कैसे इम्पैक्ट कर रहा है, ये सारी चीज़ें वहाँ पर डिस्कस करी हुई हैं, but we will discuss it tomorrow. कल अच्छे से हम उसको डिस्कस करते हैं because we have to start this session as well. ये वाला सेशन शुरू करते हैं, वापस अभी आ जाइए, ज्वाइन कर लीजिए, सिक्स थर्टी पे ज्वाइन कर लीजिए। Thank you so much everyone, I will see you tomorrow.